नमस्कार, हम देख रहे हैं आपकी कक्षा दसवीं में चित्रकला की पुस्तक का पहला पाठ, जिसमें लगभग आज से पाँच हज़ार साल पहले की बातें, तीन हज़ार ईस्वी पूर्व जिसे बोलते हैं तब से लेके और तकरीबन चौदह सौ साल पहले तक के जो जानकारी है उसे इकट्ठा करने की कोशिश की गई है। हम उस समय की बात कर रहे हैं जब मनुष्य ने सभ्यता में तो रहना सीख लिया था, बस्तियों में रहना सीख लिया था। ऐसे समय में जो सभ्यता विकसित हुई उसे हम सिंधु घाटी सभ्यता के तौर पे जानते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता एक ऐसी सभ्यता जिसका समयकाल 2500 ईस्वी पूर्व से लेकर 1750 ईस्वी पूर्व तक है। 2500 ईस्वी पूर्व अर्थात कि लगभग 4500 साल पहले जो समयकाल रहा है, वहाँ से लेकर और तकरीबन सैंतीस सौ साल पहले तक एक ऐसा समय, और वहाँ से लेकर तीसरी सदी ईस्वी तक जो मौर्य साम्राज्य है, चंद्रगुप्त मौर्य ने जिसकी स्थापना की थी, चाणक्य इस साम्राज्य की स्थापना के सूत्रधार कहे जाते हैं। हड़प्पा सभ्यता भी कहा जाता है। सिंधु घाटी सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता इसलिए कहा जाता है क्योंकि हड़प्पा और मोहनजोदड़ो जो दो स्थान थे, वहाँ से इस सभ्यता के अवशेष प्राप्त होते हैं। अशोक युग, ये मौर्य साम्राज्य के समय की बात आती है। इसके अलावा यदि हम देखते हैं तो दो महत्वपूर्ण स्थान, सांची का स्तूप और आपकी परीक्षा में भी पूछा जा सकता है। गुप्तकालीन युग को स्वर्ण युग माना जाता है। प्रश्न पूछ सकते हैं, भारतीय कला के इतिहास में स्वर्ण युग किसे कहा जाता है? तो गुप्त काल को भारतीय कला का, भारतीय कला के इतिहास का स्वर्ण युग कहा जाता है। इसके अलावा मथुरा, सारनाथ, उज्जैन, अहिछत्र आदि ये प्रमुख नगर है जिन्हें कला के केंद्रों के रूप में जाना जाता है। धार्मिक मूर्तिकला में देवीय गुण भी देखने को मिलते हैं और इस युग में अजंता के प्रसिद्ध चित्र भी बनाए गए थे। इस काल में गुफा तथा मंदिर वास्तुकला के अंतर्गत उदयगिरी गुफाएँ व नाचना भुमरा के मंदिर उल्लेखनीय हैं। ये सब ऐसी जगहें हैं जो परीक्षा में पूछी जाती है, आपको याद कर लेनी है। एक प्रश्न आ सकता है, एक मूर्ति है, आपको सामने एक फीमेल डांसर दिख रही है, नृत्यांगना, नाचती हुई लड़की, नृत्य करती हुई लड़की।
यह कांस्य धातु से बनी हुई मूर्ति है, जो कि मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुई है और हड़प्पा काल की है, मतलब आज से लगभग पैंतालीस सौ साल पुरानी है। चार इंच इसकी ऊंचाई है और वर्तमान में राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में संग्रहित है। प्रश्न पूछ सकते हैं कि नृत्यांगना का मूर्ति या कांस्य की नर्तकी, कांस्य की नर्तकी की मूर्ति कहाँ पर संग्रहित है? तो राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में संग्रहित है। कहाँ से प्राप्त हुई है? हड़प्पा से प्राप्त हुई है। या फिर नृत्यांगना की मूर्ति, सिंधुघाटी सभ्यता की नृत्यांगना की मूर्ति किस धातु से बनी हुई है? तो कांस्य से बनी हुई है। इसमें आप मूर्ति को जब देखें तो एक फिगर दिख रहा है जो कि फीमेल फिगर है, महिला बताई गई है जो कि निर्वस्त्र है, जिसने बाएँ कंधे पर कंधों तक चूड़ियां पहनी हुई है, जैसा कि ग्रामीण अंचलों में पहना जाता है या आदिवासी लोग भी पहने घूमते हैं। इसने अपना एक हाथ कमर पर रखा हुआ है तो दूसरा हाथ जांघों पर रखा हुआ है और बालों में जूड़ा बंधा हुआ है। यह चार इंच की प्रतिमा है, मैं पहले भी कह चुका हूँ। अब देखो, जैसे प्रश्न आ गया, नृत्यांगना की मूर्ति किस माध्यम में बनी हुई है? तो कांस्य माध्यम में बनी हुई है। मूर्ति की ऊंचाई कितनी है? चार इंच। ये ऐसी छोटी-छोटी बातें हैं जो पूछी जा सकती है। इसके अलावा रामपुरवा बुल कैपिटल। अब रामपुरवा बुल कैपिटल क्या है? बुल मतलब बेल। बेल की मूर्ति जो कि रामपुरवा नामक स्थान पे प्राप्त होती है, मतलब कि उस समय में प्राप्त हुई है। वर्तमान में यह भारतीय संग्रहालय कोलकाता में पड़ी हुई है। भारतीय संग्रहालय कोलकाता में। ये लाल बलुआ पत्थर से बनी हुई है, बालू का पत्थर जिसे कहा जाता है, और ये मौर्य काल की है। सात फीट ऊंची है। ये खंभे पर बनी हुई थी असल में बहुत समय पहले, खंभे पर जिसमें उल्टी घंटी का आकार दिखाई दे रहा है, ये इसके ऊपर बेल को रखा गया है। अशोक के समय में निर्मित यह मूर्ति रामपुरवा से प्राप्त होने के कारण रामपुरवा बुल कैपिटल के नाम से जानी जाती है, जिसमें उल्टी घंटी के ऊपर बेल को बताया गया है। और इसके अलावा इस पे पेड़ पौधे के नमूने भी बने हुए हैं और बेल की आकृति कमल के शीर्ष पर दिखती है, ये इसकी विशेषता है। इसमें भी प्रश्न आ सकते हैं कि बुल कैपिटल किस स्थान पर पाया गया, रामपुरवा। बुल कैपिटल का आधार क्या है? तो उल्टे घंटी के आधार पर, उल्टे एक घंटी के आकार का उल्टा कमल बना हुआ है उस पे है।
और शीर्ष फलक पर क्या बना हुआ है? पेड़ पौधों के नमूने बने हुए हैं। इस तरीके के प्रश्न उसके अलावा मैंने कहा था कि भारतीय कहाँ पर संग्रहित है यह भी पूछ सकते हैं। तो भारतीय संग्रहालय कोलकाता में वर्तमान में संग्रहित है। ये कुछ कुछ बातें हैं जो याद रखने की हैं। इसके अलावा एक और है, अजंता से प्राप्त है, अश्वेत राजकुमारी। अश्वेत मतलब जो श्वेत नहीं है, सफ़ेद नहीं है। कृष्ण काला सावली कलर की राजकुमारी का चित्र जो कि किससे बना है ये तो पता नहीं है, लेकिन ये दीवार पे बना हुआ है। दीवार पे बना हुआ अजंता का चित्र जो कि गुप्त वाकाटक काल में बना हुआ चित्र है और 20 फीट इंटू छः फीट के अंदर बना हुआ चित्र है। यह भी अजंता में ही दिखने को मिलता है। अश्वेत मतलब कि ऐसी राजकुमारी जो सांवले रंग की है और यह चित्र बहुत ही अच्छा है, जिसमें बहुत ही शानदार अंग बने हुए हैं। आप सोच सकते हो कि यह चित्र आज से तकरीबन 1800 साल पुराना है, फिर भी इतना चमक रहा है। तो ये बहुत ही खास बात है। इसमें जिन रंगों का प्रयोग किया गया है वे चमकदार है, लेकिन चटकीलेपन का अभाव है, सरलता से युक्त है और बहुत ही आकर्षक चित्र है। प्रश्न पूछे इसमें से कि जैसे महाराष्ट्र में कहाँ पे स्थित है अजंता की गुफा औरंगाबाद ज़िले में, या किस राज्य में स्थित है, तो अजंता महाराष्ट्र में स्थित है। कितनी गुफाएँ हैं? तीस गुफाएँ हैं, जिसमें चैत्य जहाँ पे पूजा होती है और विहार जो कि रहने का स्थान है में देखने को मिलते हैं। ये दो काल में बनी है, हीनयान और महायान। टेम्परा पद्धति से बनी है। टेम्परा मतलब जो दीवार पे चित्र बने, गीली दीवार पर, इसी कारण से अभी तक यह चित्र सुरक्षित है। चित्र किस युग में बने अजंता के? तो गुप्त वाकाटक काल में, दूसरी सदी से छठी सदी तक। हीनयान और महायान चरणों में बने हैं और इसमें अत्यंत सहज रंग का प्रयोग किया गया है, जिसमें चटकीलेपन का अभाव है। प्रश्न आ सकता है सिंधुघाटी सभ्यता के दो प्रमुख नगर कौन से हैं? तो हड़प्पा और मोहनजोदड़ो। एक और प्रश्न आ सकता है, नृत्य करती हुई महिला की ऊंचाई, नृत्यांगना की ऊंचाई कितनी है? चार इंच। वह किस धातु से बनी हुई है? कांस्य से बनी हुई है। वर्तमान में कहाँ संग्रहित है? राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में संग्रहित है। कहाँ से प्राप्त हुई है? तो हड़प्पा से प्राप्त हुई है। ये छोटे छोटे प्रश्न हैं जो आपके लिए इस पहले पार्ट से पूछे जा सकते हैं। अच्छे से पढ़ोगे तो फायदा हो जाएगा।